नमस्कारम। जिस प्रकार से उत्तर भारत में घी का प्रयोग किया जाता है, उसी प्रकार से दक्षिण भारत में घी के जगह पे नारियल तेल का प्रयोग किया जाता है। दक्षिण भारत में अधिकांश व्यंजन नारियल तेल में ही बनाया जाता है, क्योंकि नारियल तेल का तासीर ठंडा होता है और दक्षिण भारत में गर्मी अधिक पड़ती है। आज मैं आपको नारियल तेल में सब्जी अगर आप बनाते हैं, नारियल तेल अगर खाते हैं तो उनके कितने फ़ायदे हैं उनके बारे में बताता हूँ। आजकल के दौर में अधिकांश लोग पेट संबंधित बीमारी से पीड़ित रहते हैं, तो यहीं से शुरुआत करते हैं। नारियल तेल में मोर देन मोर फाइबर पाया जाता है, जो कि आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बल देता है, शक्ति प्रदान करता है। जब डाइजेस्टिव सिस्टम स्ट्रांग हो जाएगा तो आप जो खाएंगे आराम से पचेगा। कहा भी गया है कि पेट सफा तो हर रोग दफा। जिस व्यक्ति का पेट साफ नहीं है वो एक शारीरिक जो सुबह सुबह पेट साफ होने का सुख होता है उन सुख से वंचित रह जाता है। तो नारियल तेल खाना है, नारियल का जो गिरी है उसे खाने से जो है सुबह शौच खुलकर होता है। तो नारियल खाएं भी और नारियल का तेल में सब्जी भी बनाएं। नारियल के तेल में अगर आप सब्जी बनाकर खाते हैं तो आपका वेट घटेगा, आपके चेहरे पे ग्लोइंग आएगा, आपके आँख का रोशनी बढ़ेगा, आपके बाल जो हैं काले होंगे, घने होंगे। आपने देखा होगा नारियल तेल मार्केट में इसीलिए बिकता है, लोग कहते हैं कि नारियल तेल मतलब सर में लगाना है, बाल को काला मजबूत घना करना है। तो नारियल तेल के काफ़ी फ़ायदे हैं, तो नारियल तेल का अधिक से अधिक प्रयोग करें। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कारम।